हेलो फ्रेंड्स ये तो हम सब जानते हैं कि शुद्ध की हमारी हेल्थ के लिए कितना अच्छा है आईए आज मैं आपको बताती हूँ कि घर में ही इतनी असानी से इसे बना सकते हैं यहां मैं भारी तले की कड़ाई में मलाई डाल रही हूँ यह मलाई करीब 8 लीटर दूद की है ध्यान यह रखना है कि मलाई को जब आप दूद पर से उतारें तो इसे पहले फ्रीजर में रखें और जब घी निकालना हो तो उसके 10 घंटे पहले बाहर निकाल के रख दें इसको रूम टेंपरिचर पर लिया है इसमें मैंने ना तो जावन लगाया है ना ही मिक्सी में चलाया है बस कढ़ाई में इसे डारेक्ट डाल दिया है इसको लगातार चलाते रहे हैं धीरे धीरे देखें यह घी छोड़ने लग रहा है अब आप बीच बीच में दूसरा काम भी कर सकते हैं भारी तले की कढ़ाई में यह नीचे नहीं लगता है बीच बीच में चलाते रहें यह देखें इस तरीके से देखें कितना सारा घी निकल रहा है अब घी में अच्छे से उबाल आ गया है तो गैस बंद कर दीज़े क्योंकि यह अपनी गर्मी में ही कुछ देर तक पकता रहगा अब घी अल्मोस्त तयार है इसको चानने के लिए प्लास्टिक की चलनी या कपड़े का इस्तेमाल बिलकुल ना करें यह इसको इस तरीके की स्टील की चलनी से चाननें अब हम इसको चान लेते हैं यह देखें कितना सारा घी निकला यह करीब आधा लीटर से भी ज्यादा घी है यह देखें कितना साफ शुद्ध घी और यह जो खोया निकला है ना इसको आप मिठाई या सबजी बनाने के लिए यूज कर सकते हैं घर में बच्चे हों तो शक्कर मिला के ऐसे ही खा लेते हैं